अस्सलाम वालेकुम my YouTube viewers, कैसे हैं सब लोग। आज मैं आपको जो recipe सिखा रहा हूँ वो Aloo के cutlus, वो भी नए अंदाज़ से। आपने 5 Aloo लेने हैं और उसके बाद ये हमें साबुत धनिया चाहिए और ये लहसुन का पेस्ट है, ये पिसा हुआ सूखा धनिया है, नमक, पिसी हुई लाल मिर्च, ये साबुत मिर्च कुटी हुई है और हल्दी है। और ये जो है हमारा बेसन है, ये तकरीबन पाव से थोड़ा सा कम बेसन है ये कोटिंग के लिए। और आप देखिएगा आज मैं इनकी कोटिंग कितनी ज़बरदस्त करता हूँ। ये पहले हम Aloo छीलेंगे इस तरह से। नाज़रीन आपने अपने Aloo छील लेने हैं और आलूओं को छीलने से पहले आपने अच्छी तरह से धोना है और मीठे सोडे के पानी में थोड़ी देर के लिए डिप करना है ताकि इसके सारे केमिकल्स अच्छी तरह से साफ़ हो जाएं। आप भी अपनी सब्जियों को, फलों को अच्छी तरीके से साफ़ सुथरा करके फिर यूज़ किया करें। इससे आप हेल्दी रहेंगे और सेहतमंद रहेंगे। इस तरह से नाज़रीन आपने तमाम Aloo छील लेने हैं। मैं अभी आपको दिखाता हूँ सारे Aloo छीलने के बाद। ये देखें, इस तरह से आपने आलूओं को छील लेना है। अब हमने इसकी कटिंग करनी है। आपने इसको इस तरह से थोड़ा सा बारीक बारीक करके काटना है ताकि हमारे Aloo अच्छी तरह से जब हम इनको फ्राई करें तो ये Aloo अच्छी तरह से गल जाएं। इस तरह से आपने सारे आलूओं को cutlus की शक्ल में काट लेना है। नाज़रीन ये इतने यूनिक, इतनी नई recipe है और आप इसकी कोटिंग देखिएगा कितनी खूबसूरत होती है। इस तरह से नाज़रीन आपने सारे आलूओं को काट लेना है। इसके बाद हमें नाज़रीन एक बोल लेना है, उसमें हमने पानी ऐड करना है। पानी में हमने जो है ना तकरीबन एक छोटी चमची जो है वो नमक ऐड करना है। नमक जो है नाज़रीन मैं जो हमारा पिंक नमक है वो यूज़ करता हूँ, आप भी अपने खानों में इसी को यूज़ किया करें। इससे आप ब्लड प्रेशर की बीमारी से महफूज रहेंगे। और तकरीबन ये हाफ़ टी स्पून छोटे वाला जो है ये लहसुन का पेस्ट मैंने पानी में मिक्स किया। आप देखिएगा नाज़रीन इससे cutlus का टेस्ट इतना मज़े का आता है, आप सब हैरान हो जाएंगे। और इसके बाद ये जो हमने अपने कटिंग किए हुए हैं Aloo की cutlus, ये हमने ये जो नमक और लहसुन वाला पानी जो है, जो पानी में हमने ये दोनों चीज़ें ऐड की हैं, इसमें आपने इसको अच्छी तरह से भिगो देना है। और आलमोस्ट आपने आधे घंटे तक इसको आलमोस्ट लाजमी इसमें भिगो के रखना है ताकि नमक भी इसमें जज़्ब हो जाए और लहसुन का भी टेस्ट आ जाए। अब हमने ये अपना बेसन लेना है, इसमें हम इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। सबसे पहले जो है हमें चाहिए नमक। नमक नाज़रीन आप हस्ब ज़रूरत कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। मैं आलमोस्ट इसमें तकरीबन 1 and तकरीबन आलमोस्ट 1.5 चम्मच जो है ना इसमें नमक यूज़ किया है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैंने सूखा धनिया जो पिसा हुआ है पाउडर, ये 1 चम्मच यूज़ करना है आपने। इसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स हम ऐड करेंगे वो है पिसी हुई लाल मिर्च। ये भी आलमोस्ट आपने 1 से हाफ चम्मच थोड़ा सा ज़्यादा ये ऐड करना है आपने। उसके बाद ये पिसी हुई कुटी हुई लाल मिर्च है, ये आपने 1.5 चम्मच यूज़ करनी है। इससे जो कटलस का टेस्ट बहुत मज़े का आता है। उसके बाद ये थोड़ी सी हल्दी हम ऐड करेंगे कलर के चेंज करने के लिए भी और इससे जायका भी आता है। इसके बाद नेक्स्ट नाज़रीन ये जो लहसुन का पेस्ट है ये थोड़ा सा हमने इसमें ऐड करना है। इससे नाज़रीन लहसुन से ये एक नया टच है इसमें recipe में और लोग इसको यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन आप यकीन करें कि इसके साथ टेस्ट इतना मज़े का बनता है और बहुत ही प्यारी सी खुशबू आती है इससे। अब ये जो हमारा साबुत धनिया था ये मैंने क्रश कर लिया, आपने ये इसमें बेसन में ऐड करना है और इन सब चीज़ों को आपने अच्छी तरह से जो है ना वो मिक्सअप कर लेना है। और आपने इसको कढ़ाई में हमने तेल को ऐड कर लिया हुआ है, पहले से मैंने तेल ऐड करके गर्म करने रख दिया हुआ है। ये मैंने सरसों का तेल यूज़ किया हुआ है क्योंकि सरसों के तेल में ही मैं कुकिंग करता हूँ और सरसों के तेल में पकौड़े और कटलस और fries बनाने का बहुत मज़ा आता है और बहुत टेस्टी बनते हैं। इस तरह से नाज़रीन आपने वो जो लहसुन और नमक वाला पानी हमने अपने कटलस डिप किए हुए थे उसके में से निकाल के आपने जो बेसन हमने बनाया इसमें से अच्छी तरह से लगा के और ये देखें इस तरह से हमने इनको फ्राई करना है। वन बाय वन आपने ऐसे अपने तमाम कटलस जो हैं वो इस तरह से बेसन में पहले डिप करने हैं। बेसन में अच्छी तरह से लगाने के बाद आराम से इसको हमने ऑयल में ऐड कर देना है, क्योंकि नाज़रीन ये इसमें लहसुन नमक वाले पानी में हमारे जो कटलस है वो डिप हुए हैं और जब हम इसको बेसन की कोटिंग लगाते हैं तो बेसन इसके साथ चिपक जाता है। और बाज़ लोग आपने देखा होगा वो बेसन पानी वाला बेसन होता है उसमें लगाते हैं, तो जैसे ही हम उसको जब फ्राई करने के लिए डालते हैं ऑयल के अंदर तो वो सारी उसकी जो लेयर है वो पानी वाली जो बेसन की वो उतर जाती है। तो आप इस तरह से अपने कटलस को बनाएं, आप देखिएगा इसके ऊपर मसाला भी रहेगा, मसाले का टेस्ट भी आएगा आपको, और ये इतने मज़ेदार और इतने ज़बरदस्त बनेंगे कि आप लोग सारे तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकेंगे। ये देखें नाज़रीन इस टाइम ये आलमोस्ट तकरीबन फ्राई हो चुके हुए हैं। मैं अब आपको इसको डिश आउट करके दिखाता हूँ। आप अभी ये देखिएगा इसके ऊपर मसाला कितना अच्छा लगा हुआ है। ये देखें इसके ऊपर अभी मैं आपको शो करता हूँ। ये देखें मेरा कैमरामैन अभी इसको आपके पास शो करते हैं अभी। ये देखें, ये देखें नाज़रीन, इसके ऊपर मसाला बहुत ज़बरदस्त लगा हुआ है और आप यकीन करें कि ये इतने मज़े के और इतने टेस्टी और इतने यमी हैं कि आपके बच्चे खुश हो जाएंगे। बच्चे तो क्या, बड़े भी इसको बहुत शौक़ से खाएंगे। इस तरह से नाज़रीन आपने इसको डिश आउट कर लेना है। आप इसको केचप के साथ, ग्रीन चटनी के साथ अपने बच्चों को सर्व करें, ख़ुद भी खाएं और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरी वीडियोस को लाइक करें, मेरी वीडियोस को शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होता है। हम आपके लिए ही मेहनत करते हैं और आपके लिए ही हम खाना बनाते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब करें।